अस्सलाम वालेकुम मेरे परदेसी भाइयों, आज के वीडियो में बताने वाला हूं आप किस तरह से अल अहली बैंक में अपना अकाउंट ऑनलाइन ओपन कर सकते हैं अपने मोबाइल से। जो नया तरीका आया है वही तरीका बताने वाला हूं, क्योंकि हमेशा कुछ ना कुछ चेंजिंग आता रहता है और काफ़ी लोग सवाल करते रहते हैं कि भाई इस पे वीडियो बनाकर अपलोड करो ताकि हम भी अपना अकाउंट ऑनलाइन ओपन कर सके और मास्टर कार्ड हासिल कर सके। तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमेशा इस तरह का वीडियो आप लोगों के लिए लाता रहूँ और आप भी कुछ सीखें। मैं आ चुका हूँ मोबाइल डिस्प्ले पे। तो सबसे पहले क्रोम ब्राउज़र को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पे सर्च पे क्लिक करके यहाँ पे लिखना है SNB bank account opening. यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह से आपको लिख कर सर्च कर देना है। सर्च करेंगे तो यहाँ पे सबसे पहला पेज आएगा। यहाँ पे देख सकते हैं अल अहली, यानी ये SNB bank का जो क्विक पे होता है वो अलग है, ये अहली है, यानी यहाँ पे आपको मास्टर कार्ड मिलेगा। तो यहाँ पे हम क्लिक कर देते हैं। यहाँ पे क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पे आपके पास कुछ इस तरह का ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पे अकाउंट ओपनिंग का ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक कर दे। यहाँ पे क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पे इंडिविजुअल है, यहाँ पे क्लिक कर दे। यहाँ पे क्लिक करेंगे उसके बाद आपके पास कुछ इस तरह का ऑप्शन आएगा। थोड़ा देर वेट करना है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे आ चुका है पर्सनल डिटेल्स आपसे मांगा जाएगा और आपका जो इकामा है तीस दिन वैलिड होना चाहिए तभी अकाउंट ओपन हो पाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं National address आपका रजिस्टर होना चाहिए, उसके बाद ही आपका जो अकाउंट ओपन होगा। Absher अकाउंट आपका होना चाहिए। तो ये सब चीज़ के बारे में और Nafath एप्लीकेशन आपके पास होना चाहिए। तो सभी चीज़ के बारे में मैं पहले वीडियो बना चुका हूँ, आप मेरे चैनल पे ये सब वीडियो देखकर खुद बना लें। Nafath एप्लीकेशन और जो National address है, Absher है, सब बना ले। उसके बाद यहाँ पे अकाउंट ओपन करें। मैं पहले ही क्राइटेरिया बता देता हूँ ताकि आपको कोई भी कन्फ्यूजन ना हो कि भाई तूने वीडियो बनाया है लेकिन इसमें ओपन मेरा नहीं हो पाया है, क्या गलती है। तो यहाँ पे आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं खुद। उसके बाद यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे इकामा नंबर डालना है और, और सिम आपके इकामा पे होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डालें इंग्लिश में। उसके बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर डालें और दोनों बॉक्स पे टिक लगाकर यहाँ पे ये नंबर है, कैप्चा कोड नीचे डालकर यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक करना है। तो चलिए फटाफट मैं अपना सारा डिटेल्स डाल देता हूँ। यहाँ पे मैं सारा डिटेल्स डाल दिया हूँ, यहाँ पे टिक लगा दिया हूँ। यहाँ पे इस कोड को डालकर यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक करते हैं। प्रोसीड पे क्लिक करेंगे उसके बाद आपके पास इसी तरह का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे कोड जाएगा उस नंबर पे, जो भी नंबर आपका रजिस्टर है यहाँ पे उस नंबर पे कोड जाएगा। तो कोड को यहाँ पे डाल देना है। तो इंतज़ार करते हैं। उसके बाद यहाँ पे ऑटोमेटिक ये वेरीफाई हो रहा है। उसके बाद आपके पास कुछ इस तरह का ऑप्शन आएगा। ये नंबर आपको याद रखना है, ये नंबर 81 यहाँ पे लिखा है, आपके पास कुछ और लिखा होगा। ये यहाँ पे जो नंबर शो होगा उसको याद रखना है। उसके बाद डायरेक्ट आप अपने Nafath एप्लीकेशन को ओपन करें। Nafath एप्लीकेशन यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे ओपन करें। इसको पहले से लॉगिन करके रखना है Absher आईडी से, आप पहले वाला वीडियो देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे एक्सेप्ट पे क्लिक करें। यहाँ पे क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक करें। उसके बाद यहाँ पे जो नंबर शो हो रहा था वहाँ पे वही नंबर पे सेम पे यहाँ पे वेरीफाई करने के लिए मांगा जाता है, यहाँ पे क्लिक कर दे।
यहाँ पे क्लिक करेंगे, उसके बाद आपके पास यहाँ पे इस तरह का ऑप्शन आएगा, जो भी कोड लगाए हैं Nafath एप्लीकेशन में उस कोड को डाल दे। उसके बाद यहाँ पे फेस स्कैन करना है, जो भी जिसका भी अकाउंट है उसका फेस होना चाहिए। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे फेस स्कैन हो चुका है। उसके बाद डायरेक्ट आप अपने उसी ब्राउज़र पर चले जाएँ जहाँ से आप वापस आए थे, यहाँ पे यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। तो ये थोड़ा देर आप वेट करें, उसके बाद यहाँ पे कुछ इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा। उसके बाद कुछ इस तरह का ऑप्शन आ चुका है, यहाँ पे आप देख सकते हैं सारा डिटेल्स यहाँ पे आ चुका है। उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे फ़ोन नंबर है, यानी फ़ोन नंबर डालना है। उसके बाद यहाँ पे ईमेल आईडी डालना है। उसके बाद यहाँ पे एडिशनल कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन, यहाँ पे फर्स्ट नाम, लास्ट नाम, उसके बाद यहाँ थर्ड नाम, उसके बाद लास्ट नाम क्या क्या है यहाँ पे आप देख सकते हैं। और यहाँ पे रिलेशनशिप, उसके बाद मोबाइल नंबर, उसके बाद होम फ़ोन नंबर। तो ये सारा डिटेल्स यहाँ पे आपको भरना होगा। तो चलिए फटाफट हम अपने हिसाब से भर देते हैं। यहाँ पे सारा डिटेल्स भरने के बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर दे। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, उसके बाद कुछ इस तरह का ऑप्शन आएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं थ्री नंबर पे आ चुका है। उसके बाद होम एड्रेस डिटेल्स यहाँ पे डाल देना है। जो भी एड्रेस आपसे यहाँ पे मांगा जाएगा वो एड्रेस डाल देना है। यहाँ पे देख सकते हैं state name, home country name, home country city, उसके बाद home country postal code, home country, यहाँ पे आप किस देश के हैं तो यहाँ से आपको सेलेक्ट करना होगा अपने देश का नाम। उसके बाद यहाँ पे home country unit number, home country box number, यहाँ पे कुछ भी आप अपने हिसाब से डाल दे। और थोड़ा इधर उधर भी हो जाता है तो थोड़ा चल जाएगा, लेकिन यहाँ पे सही से अपने हिसाब से भर दे। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने सारा डिटेल्स डाल दिया है अपने घर का। और उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पे कुछ इस तरह का ऑप्शन आएगा, चार नंबर पे आ चुका है। अपने हिसाब से आपको डाल देना, थोड़ा इधर उधर होता है फिर भी ये ले लेता है। उसके बाद यहाँ पे आपको कुछ सेलेक्ट करना होगा, तो यहाँ पे क्लिक करके आप कितने पढ़े हैं उसी हिसाब से यहाँ पे डाल दे। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करके आप अपने हिसाब से यहाँ पे जो भी ऑप्शन आप सेलेक्ट करना चाहते हैं तो सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आप कहाँ पे काम करते हैं, प्राइवेट सेक्टर है या क्या है, तो यहाँ पे प्राइवेट पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद यहाँ पे जॉब टाइटल पे आप क्या का, काम करते हैं वो यहाँ पे डाल दें। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करके अपने हिसाब से यहाँ से जो भी ऑप्शन सेलेक्ट करना चाहते हैं यहाँ से सेलेक्ट कर ले। आप किस कैटेगरी में आते हैं, कौन सा काम करते हैं, यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे एम्प्लॉयर नेम लिख देना है।
उसके बाद यहाँ पे डेट ऑफ ज्वाइन ज्वाइनिंग यानी किस तारीख को ज्वाइन किए थे यहाँ पे अपने हिसाब से डाल दें। मैंने यहाँ पे सारा डिटेल्स डाल दिया। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर दें। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे उसके बाद ये पांचवा पेज पे आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है। क्लिक करके यहाँ पे एंड ऑफ सर्विस एंड सर्विस है, यहाँ पे पेरोल है यानी सैलरी लेना चाहते हैं क्या है या सेविंग है, तो यहाँ पे मैं कोई भी ऑप्शन सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद फिर से यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे कैश है क्या है, तो यहाँ पे मैं कैश क्लिक करता हूँ। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करके आप कितना सैलरी है महीने का उस हिसाब से यहाँ पे सेलेक्ट कर ले। यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे उसके बाद आपके पास कुछ इस तरह का ऑप्शन आएगा, जैसा कि यहाँ से आप थोड़ा बढ़ा भी सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे उसके बाद आपके पास कुछ इस तरह का ऑप्शन आएगा, ये सिक्स नंबर पे आ चुका है। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ से कोई भी ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। सेविंग में मैं क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ से कितना मंथली निकालना चाहते हैं उस हिसाब से कोई भी ऑप्शन यानी कितना भी अपने हिसाब से लिख ले, कितना डालना चाहते हैं और कितना निकालना चाहते हैं ये सब यहाँ से लिख ले। उसके बाद यहाँ पे मैं चार हज़ार लिख देता हूँ, चार हज़ार डालना है, चार हज़ार निकालना है, इस हिसाब से लिख देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे सही पे नो पे टिक लगा देना है, नो पे टिक लगा देना है क्योंकि ये चीज़ हमारे लिए ज़रूरी नहीं है। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। तो फाइनली आप लोग देख सकते हैं मेरा सारा डिटेल्स यहाँ पे शो हो रहा है। जो भी यहाँ से यहाँ तक भरे हैं आप, यहाँ पे आपके पास शो हो जाएगा। ऊपर से नीचे तक आएंगे तो पूरा डिटेल्स आपके पास यहाँ पे शो होगा। आप यहाँ पे हर चीज़ देख सकते हैं और यहाँ पे पढ़ सकते हैं। कोई भी कुछ गड़बड़ है तो यहाँ से अपने हिसाब से चेक कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, फिर से नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो ऐसा लगता है कि आपका काम तमाम हो रहा है, आपका अकाउंट ओपन हो रहा है, हो जाएगा। उसके बाद मैं आपको ATM print करके भी दिखाऊंगा, मास्टर कार्ड किस तरह से हासिल कर सकते हैं वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो देख सकते हैं ऑलरेडी मेरा अकाउंट सक्सेसफुल हो चुका है। ये मेरा अकाउंट नंबर है और यहाँ पे आईबान नंबर है, यहाँ पे अकाउंट नंबर है और यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरह का ऑप्शन मेरे पास आ चुका है। और यहाँ पे कुछ नहीं करना है, लास्ट में यूज़र नेम और पासवर्ड बनाना है और यहाँ पे वही पासवर्ड नीचे डालकर प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। तो फटाफट यहाँ पे मैं अपना सारा डिटेल्स भर देता हूँ, यूज़र नेम बना लेता हूँ। यहाँ पे मैंने यूज़र नेम और पासवर्ड बना लिया है। उसके बाद प्रोसीड पे क्लिक करते हैं। प्रोसीड पे क्लिक करेंगे उसके बाद कुछ इस तरह का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे देख सकते हैं कॉल लग रहा आएगा, कॉल मुझे यहाँ पे पिकअप करना होगा, तो कॉल का इंतज़ार करते हैं। तो यहाँ पे कॉल भी आ चुका है, तो यहाँ पे आंसर पे क्लिक करते हैं।
Incoming voice call from plus nine six six.
इस तरह से यहाँ पे वन पे क्लिक कर देना है, जो भी नंबर बताएगा उस पर क्लिक कर देना है, कंटिन्यू पे क्लिक कर दे। तो देख सकते हैं फ़ोन बैंकिंग हमारा स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पे फ़ोन बैंकिंग सीक्रेट कोड है और यहाँ पे re enter phone banking secret code यहाँ पे डालना होगा। तो यहाँ पे हम क्लिक करके डाल देते हैं। तो यहाँ पे मैंने चार अंकों का डाला है। उसके बाद यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक कर देते हैं। कंफर्म पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं ये भी सक्सेसफुल हो चुका है। उसके बाद यहाँ पे मादा कार्ड यानी यहाँ पे प्रिंट करना है या खुद मंगवाना है तो यहाँ पे क्लिक करना है। मैं आपको दोनों तरीका बताता हूँ। अगर आप यहाँ पे डिलीवरी वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर, करते हैं यहाँ पे तो डिलीवरी वाला ऑप्शन आएगा, लेकिन यहाँ पे प्रिंट वाया सेल्फ सर्विस, यहाँ पे सेल्फ सर्विस वाला ऑप्शन ऑटोमेटिक आया आ गया है। तो यहाँ पे मैं खुद जाकर प्रिंट करूँगा, मैं आपको दिखाऊंगा किस तरह से प्रिंट किया जाता है। उसके बाद यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक कर देते हैं। कंफर्म पे क्लिक करेंगे, उसके बाद हमारा हर चीज़ सक्सेसफुल हो चुका है। तो यहाँ पे देख सकते हैं गो टू अल अहली ऑनलाइन। तो काफ़ी मज़ा आया। आप इस वीडियो को लास्ट तक देखे होंगे तो आपको भी अपना अकाउंट ओपन यानी अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं आप लोग भी। यहाँ पे सारा डिटेल्स यहाँ पे देख सकते हैं, सेवन नंबर तक मैंने हर चीज़ को करके दिखाया है और यहाँ पे मैसेज भी आ चुका है। उसके बाद यहाँ पे go to Al Ahli online पे क्लिक कर दे और आसानी से आप ऑनलाइन पे आ चुके हैं। यहाँ पे मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड करने के लिए बोल रहा है तो यहाँ से हम डिसमिस कर देते हैं और यहाँ पे अपना यूज़र नेम और पासवर्ड डाल डालेंगे और रजिस्टर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे रजिस्टर भी हो जाएगा। लेकिन चलिए मैं आपको पहले ATM print करूँगा, उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा।